पटना घोषणा के बाद शिमला समझौते की तैयारी है। कहा जा रहा है कि विपक्ष को जीत का फॉर्मूला मिल गया है। भाजपा के खिलाफ करीब चार सौ सीटों पर विपक्ष का एक ही उम्मीदवार होगा। इसकी घोषणा बारह जुलाई की शिमला बैठक में हो सकती है। कुल मिलाकर राज्यों की तीन श्रेणियां बनाई जा रही हैं। इन सब के बावजूद विपक्ष में राहुल गांधी को छोड़कर कोई भी अन्य नेता आत्मविश्वास के साथ कहने की हालत में नहीं है कि दो हज़ार चौबीस में विपक्ष सत्ता में आ जाएगी। तीन सवाल है कि एक, भाजपा के खिलाफ चार सौ सीटों पर एक ही उम्मीदवार रहा तो क्या मोदी की हार संभव है? दो, गठबंधन कागजों पर है या जमीन पर भी उतरा है? तीन, सबसे बड़ी पार्टी अगर भाजपा रही तो विपक्ष कैसे सरकार बना पाएगी? पहले बात करते हैं वन टू वन की। पिछले लोकसभा चुनाव के आंकड़ों के संदर्भ में बात की जाए तो विपक्ष की रणनीति बहुत प्रभावी तो लगती है, लेकिन निर्णायक नहीं। भाजपा ने छियालीस सीटों पर चार लाख से ज्यादा वोटों के अंतर से विजय हासिल की थी। उधर विपक्ष ने तेईस सीटों पर चार लाख से ज्यादा वोट हासिल किए थे। इनमें से कुछ पर विपक्षी दल भाजपा के खिलाफ जीते थे तो कुछ में कांग्रेस के खिलाफ, तो कुछ में विपक्ष बनाम विपक्ष के बीच मुकाबला रहा था। जाहिर है कि कुल मिलाकर ऐसी उनहत्तर सीटों पर गणित बहुत कुछ बदलने वाला नहीं है। भाजपा ने एक सौ पाँच सीटों पर तीन लाख के ज्यादा अंतर से जीत हासिल की थी। इनमें से आधे में उसका मुकाबला कांग्रेस से हुआ था। ऐसी सीटों की कुल संख्या एक सौ इकतीस रही थी। भाजपा को दो हज़ार चौदह में इकतीस फीसदी और दो हज़ार उन्नीस में सैंतीस फीसदी वोट मिले थे और दो हज़ार चौबीस में उनतालीस फीसदी वोट मिलने का अनुमान लगाया गया है। तो संयुक्त विपक्ष इन सीटों में सेंधमारी तो जरूर कर सकता है, लेकिन तीन लाख वोटों की दीवार गिरा नहीं सकता। विपक्ष की नजर ऐसे में उन सीटों पर होनी चाहिए जहां भाजपा ने दो लाख के अंतर से सीटें जीती थी। दो हज़ार उन्नीस में ऐसी सीटों की संख्या कुल मिलाकर दो सौ छत्तीस थी और इसमें से भाजपा ने एक सौ चौसठ सीटें जीती थी। यहाँ भी दिलचस्प आंकड़ा है कि इनमें से भाजपा ने पचपन सीटें कांग्रेस के खिलाफ जीती थी। तो कहानी आकर अटकती है ऐसी सीटों पर जो भाजपा ने पिछली बार एक लाख के कम के अंतर से जीती थी। ऐसी सीटों की संख्या कुल सतहत्तर थी। अगर विपक्ष का पूरा जोर लगा दें तो यहाँ भाजपा को तगड़ी पटखनी दी जा सकती है। अगर विपक्ष इन सतहत्तर में से साठ सीटें निकाल लेता है तो भाजपा तीन सौ दो से घटकर दो सौ बयालीस पर आ जाती है। ये आंकड़े ये भी बताते हैं कि उत्तर प्रदेश में विपक्ष का एक होना कितना जरूरी है। भाजपा ने पिछली बार यू पी में बीस सीटें एक लाख के कम के अंतर से जीती थी। यानी अगर अखिलेश कांग्रेस जयंत चौधरी एक हो जाते हैं तो यू पी में भाजपा की बीस सीटें कम हो जाने की गुंजाइश निकलती है। आंकड़ों के हिसाब से ये आंकड़ेबाजी रोचक लग रही है, लेकिन भाजपा दो बार से चुने जा रहे सांसदों का नया सिरे से सर्वे कर रही है, एंटी इनकम्बेंसी दूर करने की कोशिश कर रही है। दूसरा सवाल गठबंधन का है। विपक्ष का कहना है कि महाराष्ट्र, तमिलनाडु, बिहार और झारखंड में मजबूत गठबंधन बन चुका है।
इन राज्यों की कुल एक सौ बयालीस सीटें पुडुचेरी मिलाकर हैं, जहां विपक्ष का स्ट्राइक रेट अस्सी फीसदी पार होना चाहिए अगर उसे सत्ता में आते हुए दिखना है। उधर कहा जा रहा है कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और कर्नाटक में कांग्रेस को गठबंधन की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वहां उसे किसी अन्य विपक्षी दल का डर नहीं है। कुछ हद तक गुजरात में आपका डर जरूर है। इन राज्यों में कुल एक सौ तीस सीटें आती हैं, जहां भाजपा पिछली बार एक सौ बाईस सीटें जीती थी। यहां कांग्रेस को अकेले ही लड़ना है। तीसरी श्रेणी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, दिल्ली और पंजाब जैसे राज्यों की है, जहां कुल सीटें एक सौ बयालीस हैं। सारा पेच यहीं आकर फंसा हुआ है। अखिलेश यादव, ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल के पाले में गेंद है। दरअसल सारी कुर्बानी यहीं दिखाई जानी है और एकता नहीं हुई तो सारा रायता भी यहीं फैलना है। मजाज साहब यूं ही नहीं लिख गए, बहुत मुश्किल है दुनिया का संवरना, तेरी जुल्फों का पैच खम नहीं है। ब्यूरो रिपोर्ट, नई दिल्ली।